Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और देखिए, कुछ दिन पहले मैंने आपके साथ एक स्ट्रेटेजी शेयर की थी। उस स्ट्रेटेजी को मैंने नाम दिया था कि it is big boys covered call. जो बिग बॉयज हैं, जिनके पास ढेर सारा पैसा है, बेसिकली वो इस स्ट्रेटेजी को ट्रेड करते हैं। तो आज की जो स्ट्रेटेजी है ये बेसिकली वही स्ट्रेटेजी है, लेकिन इसका नाम है poor man's covered call. ये थोड़ा फनी नाम है। जैसा कि मैंने आपको बताया, उस स्ट्रेटजी का नाम था बिग बॉयज covered call और ये उसका एकदम ऑपोजिट है, poor man's covered call. तो ये poor man's covered call है, ये नाम खुद ही सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि इस स्ट्रेटजी को ट्रेड करने के लिए आपको बहुत ज्यादा पैसा नहीं चाहिए और इसमें आपको प्रॉफिट वैसा ही होगा जैसा एक covered call में होता है। तो ये स्ट्रेटजी क्या है, इसको कैसे ट्रेड करना है, इसका सेटअप क्या होगा, ये मैं आज आपको बताऊंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको स्क्रीन पर लेकर चलता हूं। तो ये मैं आपको ऑप्शन की स्क्रीन पर ले आया हूं और देखिए, जो covered call स्ट्रेटजी थी उसमें क्या होता है, हम एक अंडरलाइन को बाई करते हैं, जिस स्टॉक में हम इन्वेस्ट करना चाहते हैं उसको कैश में हम बाई करते हैं और हर महीने रेंटल इनकम के लिए हम एक आउट the money का covered call सेल करते हैं। तो वो कॉल ऑप्शन जो हम सेल करते हैं वो इसलिए करते हैं कि अगर मार्केट ऊपर जाता है तब तो जो अंडरलाइन मैंने बाई कर रखा है उसमें मुझे प्रॉफिट होगा, और अगर मार्केट ऊपर नहीं जाता है तो जो कॉल ऑप्शन मैंने सेल कर रखा है उसमें मुझे प्रॉफिट होगा। तो जो covered call हम सेल करते हैं वो बेसिकली एक रेंटल इनकम होती है कि हमने जो इन्वेस्टमेंट किया है उसके अगेंस्ट हमें हर महीने एक रेंटल इनकम मिलती रहे, तो वो होती है covered call. लेकिन covered call में आपको अच्छा खासा पैसा चाहिए, आपके पास पैसा होना बहुत जरूरी है एक covered call को ट्रेड करने के लिए, क्योंकि आप कैश में अंडरलाइन को बाई कर रहे हो। जैसे निफ्टी है, निफ्टी कहां पे ट्रेड कर रहा है, सिक्सटीन सेवन हंड्रेड पे, और निफ्टी का लोट साइज क्या है, फिफ्टी। तो अगर मैं सिक्सटीन सेवन हंड्रेड को फिफ्टी से मल्टीप्लाई करता हूं तो ये साढ़े आठ लाख के आसपास आता है। तो कैश में बाई करने का मतलब आप पूरी कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू पे कर रहे हैं। इसी तरह से अगर आप किसी स्टॉक को बाई करते हो तो स्टॉक का जो लोट साइज है that into जो स्टॉक का प्राइस है उसको अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो वो कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू आ जाती है। तो एक covered call को ट्रेड करने के लिए आपके पास अंडरलाइंग होना जरूरी है, और अंडरलाइंग होने के लिए जरूरी है कि आपके पास वो पूरी कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू जो उसकी है उतना पैसा आपके पास हो। अगर आप आठ दस लाख रुपए इन्वेस्ट करके और किसी स्टॉक को बाय करते हो then you are eligible for selling a covered call. तो covered call को ट्रेड करने के लिए आपके पास पैसा होना बहुत जरूरी है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप एक covered call को कैसे सेल कर सकते हो अगर आपके पास पैसा नहीं है एक अंडरलाइन को बाय करने का तब भी। और इसीलिए इस स्ट्रेटजी का नाम है poor man's covered call. तो ये कैसे आपको ट्रेड करनी है वो अब मैं आपको बताता हूं। तो देखिए, जुलाई मंथ है वो तो ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। मैं अगली सीरीज लगा लेता हूं जो कि है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त की। तो देखिए, निफ्टी अभी कहां पे ट्रेड कर रहा है, निफ्टी ट्रेड कर रहा है सिक्सटीन सिक्स हंड्रेड पे। जो सिक्सटीन सिक्स हंड्रेड का लेवल है वो एट the money का लेवल है। तो एक covered call में हम अंडरलाइन को बाय करते हैं और आउट the money का कॉल ऑप्शन सेल करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अंडरलाइन बाय करने के लिए हमारे पास पैसा नहीं है। मैं अज्यूम करके चल रहा हूं कि हमारे पास पैसा नहीं है इतना कि हम अंडरलाइन में बाय कर सकें, स्टॉक को कैश में बाय कर सकें। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आप एक फ्यूचर को बाय कर सकते हो। फ्यूचर को बाय करके और एक कॉल ऑप्शन को सेल करो तो ये भी covered call हो जाता है। लेकिन फ्यूचर को बाय करने के लिए भी आपको अच्छा खासा मार्जिन चाहिए, एक लाख से ऊपर का आपको मार्जिन चाहिए। तो उससे भी कम अगर आपको मार्जिन देना है तो आप क्या कर सकते हो। तो देखिए, poor man's covered call में हम क्या करते हैं, हम एक इन the money का कॉल ऑप्शन बाय करते हैं जिसका डेल्टा अस्सी नब्बे के आसपास हो।
उसका हम एक लोट बाई करेंगे और फिर हम एक covered call को सेल करेंगे, एक आउट the money के कॉल को सेल करेंगे। तो ये जो सेटअप बनता है इसको बोलते हैं poormans covered call. देखिए, आप इन the money का जो कॉल ऑप्शन बाई कर रहे हो जिसका डेल्टा अस्सी या नब्बे है, that will behave like a future और the underlying, because future और अंडरलाइंग है उनका डेल्टा वन होता है और यहाँ पे जो मैं ऑप्शन बाई कर रहा हूं उसका डेल्टा अस्सी या नब्बे है। तो अगर मार्केट ऊपर जाता है तो ये डेल्टा ऊपर होके और वन की तरफ अप्रोच करेगा। तो जितना प्रॉफिट आपको फ्यूचर में होगा या आपने जो कैश में बाई किया है उसमें होगा, उतना ही प्रॉफिट आपको इस कॉल ऑप्शन में होगा जो आपने इन the money का बाई किया है। तो मतलब आपने ना फ्यूचर का मार्जिन पे किया, ना आपने कैश की जो टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू है वो पे की, आपने एक छोटा सा प्रीमियम पे किया उस ऑप्शन को बाई करने के लिए, और अब आपको उसी तरह का प्रॉफिट हो रहा है जिस तरह का प्रॉफिट आपको फ्यूचर में या आपने जो कैश में स्टॉक बाई किया था उसमें होता। तो आपने एक इन the money का कॉल ऑप्शन बाई कर लिया और अब आप एक आउट the money का covered call सेल कर रहे हो। जो कॉल अब आप सेल करोगे आउट the money का, इसमें आपको डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी हैज्ड है, आपने एक नीचे का इन the money का कॉल ऑप्शन बाई कर रखा है। अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपने जो ऑप्शन सेल कर रखा है उसमें आपको लॉस होगा, लेकिन उससे पहले आपने जो ऑप्शन बाई कर रखा है उसमें आपको प्रॉफिट हो चुका होगा। और यही सिनेरियो बनता है एक covered call में कि जो आपने ऑप्शन सेल कर रखा होता है, जो covered call आपने सेल कर रखा होता है उसमें आपको लॉस होगा अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो, लेकिन जो आपने अंडरलाइंग बाई कर रखा है उसमें प्रॉफिट होगा अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो। तो हमने दोनों सिनेरियोज को एकदम सेम रख दिया है। अगर मार्केट ऊपर जाता है तो हमें इन the money call में भी फायदा होगा और अगर मार्केट ऊपर जाता है तो अंडरलाइंग स्टॉक में भी फायदा होता। तो ऊपर जाता है मार्केट तो हमें फायदा होगा और जो covered call हम सेल कर रहे हैं उससे हमें डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो दोनों ही केसेस में हैज्ड है। एक जगह वो अंडरलाइंग से हैज्ड है और दूसरी जगह वो इन the money के कॉल ऑप्शन से हैज्ड है। तो अगर आप उस covered call को हैज करते हो अंडरलाइंग से तो it is a big boys covered call, और अगर आप उस covered call को हैज करते हो एक इन the money के कॉल से तो it is a poor man's covered call. इसमें आपको बहुत ज्यादा पैसा नहीं चाहिए, सिर्फ एक प्रीमियम पे करना होगा। लेकिन अगर आप अंडरलाइंग बाय करते हो तो आपको पूरी कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू पे करनी होगी। तो देखिए मैं आपको दिखा देता हूं, मैंने अगस्त की सीरीज लगा ली है, निफ्टी सोलह हज़ार छह सौ पे है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, अस्सी से नब्बे डेल्टा का एक कॉल ऑप्शन बाय कर लूंगा। पंद्रह हज़ार आठ सौ का जो डेल्टा है ये ऑलमोस्ट बयासी है, तो इसका एक लोट मैं बाय कर लूंगा। देखिए आपको डेल्टा हंड्रेड नहीं लेना है, शुरू में आपको अस्सी डेल्टा ले लेना है क्योंकि मार्केट ऊपर जाएगा तो आपका डेल्टा भी ऊपर जाता जाएगा, तो वो वन की तरफ ही अप्रोच करेगा। तो you can start with eighty, ninety, seventy, whatever you want, but आपको इन the money purchase करना है। तो ये देखिए, ये मैंने इन the money का एक कॉल ऑप्शन बाय कर लिया है। अब मैं covered call सेल करूंगा और covered call क्या होगी, आउट the money का कॉल ऑप्शन सेल करूंगा। तो निफ्टी है सोलह हज़ार छह सौ पे, अब मैं जाऊंगा आउट the money में, निफ्टी सोलह हज़ार छह सौ पे है जो कि एट the money का लेवल है, तो इससे मैं ऊपर जाऊंगा और मान लीजिए मैं सत्रह हज़ार का एक कॉल ऑप्शन सेल कर देता हूं। ये मैंने covered call सेल कर दिया।
और अब आप देखिए ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मुझे ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट होगा और अगर मार्केट नीचे जाता है तो मेरा loss thirty seven thousand rupees का है। देखिए जब आपने अंडरलाइंग बाय कर रखा था तो मार्केट जितना नीचे जाता उतना ही आपको लॉस होता। वहां पे जो आपका लॉस है वो अनलिमिटेड है, क्योंकि आपने कोई स्टॉक बाय कर रखा है उसके बाद मार्केट जितना गिरता है उतना ही आपको लॉस होता है। लेकिन क्योंकि यहाँ पे मैंने ऑप्शन को बाय किया है और ये ऑप्शन बाइंग की प्रॉपर्टी होती है कि आपका जो मैक्सिमम लॉस है वो डिफाइंड होता है, तो यहाँ पे आपका maximum loss thirty seven thousand rupees है। ये इसका एक और प्लस पॉइंट है कि आपका मैक्सिमम लॉस डिफाइंड है, मार्केट कितना भी गिर जाए आपको इससे ज़्यादा लॉस नहीं होगा। और अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होगा, एक लॉट पे आपको ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है। तो ये जो सेटअप बनाया है इसको बोलते हैं poormans covered call. और इसको पुअर मैन covered call क्यों बोलते हैं मैं काफी बार बता चुका हूं। यहाँ पे देखिए जो सेवनटीन थाउजेंड का कॉल ऑप्शन मैंने सेल किया है ये है covered call. तो ये तो हर जगह ही हमें सेल करना है, लेकिन इस सेटअप को poormans covered call क्या बना रहा है, ये जो ऑप्शन मैंने बाई किया है, मैंने यहाँ पे इन the money का कॉल ऑप्शन बाई किया है। और ये एक नॉर्मल covered call कब बनता, जब यहाँ पे मैंने अंडरलाइन को बाई किया होता, तो इसको बोलते हैं poormans covered call. ये एक तरीका है, अगर आपके पास बहुत ज्यादा पैसा नहीं है और आप एक covered call को ट्रेड करना चाहते हैं तो इस तरह से आप कम मार्जिन में और एक covered call को ट्रेड कर सकते हैं। देखिए मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ पे कितना मार्जिन आपको चाहिए। यहाँ पे देखिए आपको सिर्फ सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज चाहिए। जो मार्जिन रिक्वायरमेंट है वो सिर्फ सोलह हजार रुपए की है। अगर आपके पास सिक्सटीन सेवनटीन थाउजेंड रुपीज हैं तो आप एक covered call को ट्रेड कर सकते हो। लेकिन वहीं पे अगर आप एक बिग बॉयज covered call को ट्रेड करते तो आपको ऑलमोस्ट आठ नौ लाख रुपए चाहिए होते सेम इसी सेटअप के लिए, जबकि वहां पे नीचे की तरफ जो लॉस है वो अनलिमिटेड होता, यहाँ पे आपका लॉस है वो लिमिटेड है। और मार्जिन रिक्वायरमेंट देखिए, एक में आपको ऑलमोस्ट नाइन लाख रुपीज चाहिए और एक में आपको सिर्फ सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज चाहिए। तो ये होती है poormans covered call. ये नाम थोड़ा फनी है poormans covered call, लेकिन वो नाम इसीलिए दिया है कि अगर किसी के पास पैसा नहीं है तो वो किस तरह से एक covered call को ट्रेड कर सकता है। तो इन the money का कॉल ऑप्शन बाय करके और आप एक आउट the money का कॉल ऑप्शन सेल करते हो तो ये सेटअप बन जाता है poormans covered call, और इसमें आपकी जो मार्जिन रिक्वायरमेंट है वो बीस हजार से भी कम होती है। तो चलिए अब इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.